स्टुडेंट से कुश्चन है a man purchased a cell phone for Rs.2,000 और उसके spend करता है वो replace his body or case जो कबर उसको replace करने के लिए 200 spend करता है if we sell the cell phone at 2500 rupees find the profit or loss percent तो हम यहाँ पर देखते हैं कि उसने खरीदा कितने का 2000 का वो खरीदा और उसको overhead expenses जो से उसका cover change किया है वो 200 rupees लगाए तो actual cost price उसको पढ़ा वो कितने का पढ़ा जो CP था और उसने जो overhead expenses लगाए तो यह बनके 2200 का यह actual CP हो गया अब उसने बेचा कितने का 2500 का वो उसने बेच दिया तो उसको देखिए खरीदा था 2200 का और बेचा 2500 को उसको profit होगे profit है SP minus CP तो profit होगे उसको 300 rupees का दोनों को 200 multiplied by 100 जीरो से 0 कट गई तो यहां पर हमारे पास अगर स्कूम काटें टू के टेवल पे 150 over 11 तो हमारे पास यह आएगा 150 over 11 और जब इसको decimal में convert करते हैं 13.63 परसेंट यह जो है हमारे पास इसका profit आएगा यह इसका अबस्टार थाएगा यह जो तो यह जो हैंसरे थेंक यू